कांस फिल्म फेस्टिवल में Aishwarya Rai, Urvashi Rautela, सारा अली खान और डायना पेंटी जैसी एक्ट्रेसेस के बीच हरियाणा की सिंगर और डांसर सपना चौधरी ने भी इस बार एंट्री मारी है। दुनिया के सबसे बड़े फिल्म फेस्टिवल्स में से एक कांस फिल्म फेस्टिवल में इस बार सपना चौधरी ने भी जमकर अपना जलवा बिखेरा। यहाँ तक कि सभी बॉलीवुड हीरोइन से वो एक कदम आगे ही रही। इस फेस्टिवल में सपना ने पिंक कलर का 30 किलो का गाउन वियर किया था। इतने बड़े फेस्टिवल में कौन सी हीरोइन क्या पहनेगी और कैसा मेकअप करेगी, जहां बॉलीवुड के एक्ट्रेसेस के पास इन सब चीजों के लिए पर्सनल डिजाइनर और मेकअप आर्टिस्ट हैं, वहीं सपना ने इस फेस्टिवल के लिए खुद ड्रेस का सिलेक्शन किया था और मेकअप भी उन्होंने अपने एक लोकल मेकअप आर्टिस्ट से ही करवाया था। कांस फिल्म फेस्टिवल के Red Carpet पर भी सपना अपनी ओरिजिनलिटी नहीं भूली। उन्होंने वहां पर आए सभी कैमरामैन को बाकायदा हाथ जोड़कर नमस्ते किया और ये दिखाया कि वो किस देश से बिलोंग करती हैं। हरियाणा के छोटे से गांव की इस लड़की ने इस बार जहां अपने कदम जमाए हैं, वहां इसने बड़ी-बड़ी बॉलीवुड एक्ट्रेसेस को भी पीछे छोड़ दिया है, जो अपने आप में किसी बड़ी कामयाबी से कम नहीं है। बॉलीवुड की कई एक्ट्रेसेस को सपना से काफी कुछ सीखने की जरूरत है। कांस में सपना चौधरी ने इस बार डेब्यू किया है। उन्होंने अपने गजब के लुक से हर किसी को अपना कायल बना दिया है। पहले दिन तो उन्होंने अपनी गोर्जियस अवतार से लोगों को हैरान कर दिया। दूसरे दिन सपना चौधरी बिल्कुल अलग अंदाज में नजर आई। कांस फिल्म फेस्टिवल में फोटोग्राफर की नजरें सपना चौधरी पर मानो टिक सी गई। इस एक्ट्रेसेस के फैंस भी उसकी जमकर तारीफ कर रहे हैं। सपना चौधरी की तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है, जिस पर फैंस जमकर रिएक्शन दे रहे हैं। जैसे ही सपना ने दूसरे दिन सीजलिंग अवतार में एंट्री ली तो हर किसी की निगाहें उन्हीं पर रुक गई। उनके बैकग्राउंड में खड़े फोटोग्राफर्स को देखा जा सकता है, जो कैमरा लिए दूसरे सेलेब्स की फोटो ले रहे थे। इसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि हरियाणवी क्वीन को कांस फिल्म फेस्टिवल के फोटोग्राफर्स ने अपने कैमरे में कैद कर लिया है। सपना चौधरी ने इंस्टाग्राम पर भी कुछ तस्वीरें शेयर की हैं, जिसमें उनका लुक काफी खूबसूरत नजर आ रहा है। सपना चौधरी ने कैप्शन में लिखा है, कांस 2023 में डेब्यू किया, मेरा सपना सच में पूरा हो गया है और ये मेरी लंबी जर्नी खूबसूरत जर्नी है। आप सभी का धन्यवाद, आपने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। कांस में डेब्यू करने पर सपना कहती हैं, मैं सच में बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं इस फिल्म फेस्टिवल के Red Carpet पर चलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर अपने कल्चर और रूट्स को प्रेजेंट कर रही हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं सभी को प्राउड फील करवाऊंगी। दोस्तों, आप सपना चौधरी के कांस में डेब्यू करने को लेकर क्या कहना चाहेंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।